Hello and welcome दोस्तों, Dip Electronics LAB में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज मेरे पास एक dj light आया है रिपेयरिंग के लिए। तो इसका प्रॉब्लम है कि अभी डेड कंडीशन में है, इसके अंदर जब पावर देता हूँ ये ऑन नहीं होता है। चलिए एक बार मैं इसको पावर देके देख लेता हूँ कि ये चलता है कि नहीं। उसके बाद हम इसको ओपन करके देखेंगे और देखेंगे कि इसके अंदर प्रॉब्लम क्या है। देखिए मैं अभी इसको मैं पावर दे के रखा हूँ और कोई भी रिस्पॉन्स हमें नहीं देखने को मिल रहा है इसके अंदर से। तो इस तरह की का जो भी हमें प्रॉब्लम आती है तो मैक्सिमम टाइम हमें इसका पावर सप्लाई ख़राबी मिलती है। तो आज के इस video के अंदर भी हम देखेंगे कि आखिर इसके अंदर प्रॉब्लम क्या है। तो मेरा तो मैं तो हंड्रेड परसेंट सिक्योरिटी का साथ आपको कह सकता हूँ कि इसका पावर सप्लाई में गड़बड़ी है, चाहे वो जो भी प्रॉब्लम हो। और मैक्सिमम टाइम इस तरीके का प्रॉब्लम होता है जो इसके अंदर पावर मॉसफेट या पावर ट्रांजिस्टर या एसटीआर लगा होता है वो शॉर्ट हो जाने के वजह से आता है और वो ख़राब हो जाने के वजह से आता है। तो जल्दी मैं इसको ओपन करके आपको दिखाता हूँ कि आखिर इस dj light का अंदर क्या प्रॉब्लम है। तो हमने इसका सभी स्क्रू को मैं खोल दिया हूँ और अब मैं इसको ऊपर करके मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए मैंने ऊपर कर लिया, ये देखिए सारे जो चीज़ है वो बाहर निकल आया है। तो इसको निकालने से पहले आपको पावर सप्लाई सेक्शन को देखना होगा कि आखिर ये ख़राब पावर सप्लाई में है या जो कंट्रोलर बोर्ड है उसके अंदर है। तो मैंने आप लोगों को पहले ही बता दिया हूँ कि इस तरीके का प्रॉब्लम हमें हंड्रेड परसेंट यानी कि नाइन्टी परसेंट चांसेस रहता है इसका पावर सप्लाई ख़राब हो चुका है। तो यहाँ पे हमारे जो तीन टांग वाला एक पावर ट्रांजिस्टर या मॉसफेट जो भी लगा हुआ है, क्या लगा हुआ है एक बार देख लेता हूँ। इसके अंदर D M twelve N sixty five इसका अंदर मॉसफेट लगा हुआ है। तो इस मॉसफेट को हम चेक करेंगे कि ये मॉसफेट ही ख़राब हुआ है या कोई दूसरा कंपोनेंट्स ख़राब हुआ है। देखिए दोस्तों, जैसे ही मैंने इसको साफ़ किया तो यहाँ पे देखिए दो जो रजिस्टर है जला हुआ आपको देखने को मिल रहा है। तो मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ कि इसके अंदर जो ये जो दो रजिस्टर आप देख रहे होंगे आसपास दो जो लगा हुआ है, ये दोनों के दोनों रजिस्टर ख़राब हो चुका है। और इसका ख़राब होने का मतलब है कि हमारा जो ये मॉसफेट लगा हुआ है या ट्रांजिस्टर लगा हुआ है ये भी शॉर्ट हो जाता है। चलिए एक बार मैं इसको चेक करके देख लेता हूँ और चेक करने के बाद हमें कंफर्म हो जाएगा कि आखिर इसके अंदर जो प्रॉब्लम है वो किसके वजह से आ रहा है। तो मैंने यहाँ पे रखा मल्टीमीटर को कॉन्टिन्यूटी रेंज पे रखा हुआ है। तो अगर हमें इसके अंदर से बीप साउंड देखने को मिले तो इसका अंदर खड़ा हो गया। चलिए मैं इसको यहाँ पे रखा, देखिए बीप साउंड आ रहा है। बीच का जो पिन है इसके अंदर चेक करके देखेंगे, देखिए यहाँ पे भी हमें बीप साउंड देखने को मिल रहा है और यहाँ पे भी बीप साउंड हमें देखने को मिल रहा है।
और ये रजिस्टर हमारा ओपन हो चुका है, तो इस रजिस्टर से हमें कोई भी काम नहीं है। तो सबसे पहले तो मैं इस ट्रांजिस्टर को बाहर निकालूंगा और बाहर निकालने के बाद इसके अंदर मैं लगाऊंगा ये एस टी आर मॉड्यूल। आप देख सकते हो ये एस टी आर मॉड्यूल आपको मार्केट में बहुत ही आसानी से मिल जाएंगे। तो इस हम एस टी आर मॉड्यूल को लगाएंगे जो कि तीन तार वाला आप देख रहे होंगे। तो इसके अंदर से हम दो ही वायर को इस्तेमाल करेंगे, एक तो रेड और ब्लैक, और ग्रीन वायर को हम इसको इस्तेमाल नहीं करेंगे, इन दोनों को ही इस्तेमाल करेंगे। तो किस तरीके से लगाना है और लगाने के बाद ये ठीक होता है कि नहीं, ये भी आपको इसी video के अंदर देखने को मिल जाएंगे। सबसे पहला हमारा काम यही होता है कि इसके अंदर ये ट्रांजिस्टर को बाहर निकालना और इन दोनों रजिस्टर को भी बाहर निकालना है, क्योंकि इन दोनों का अभी हमारा कोई भी काम नहीं है। जल्दी से मैं ओपन कर लेता हूँ। तो ये देखिए हमने इस मॉसफेट को बाहर निकाल लिया हूँ, जिसका नंबर आप यहाँ पे देख सकते हो twelve N sixty, twelve N sixty five इसका नंबर है। तो ये बिल्कुल शॉर्ट हो चुका है। और एक बार आपको इसको मेजरमेंट करके दिखा देता हूँ कि आखिर ये वाकई में शॉर्ट हुआ है कि नहीं। मैं आपको ऐसे ही कह रहा हूँ। देखिए मैं इसको प्रेस किया, टच किया, उसके बाद दूसरा टच कर रहा हूँ, आ रहा है बीप साउंड। देखिए मतलब ये हमारा डैमेज हो चुका है। और इसका अब हमें अगर सेम नंबर का अगर आप इसके अंदर मॉसफेट लगाओगे तो भी ये पावर सप्लाई ठीक नहीं होगा, क्योंकि इसके अंदर का जो सर्किट है वो भी जल चुका है। इसके लिए आपको एक ही रास्ता बच रहा है, या तो आपको इस पूरा पावर सप्लाई को रिप्लेस करना पड़ेगा, इसके जगह पे आपको नया वाला लगाना पड़ेगा, या तो इस तरीके का जो मॉड्यूल आता है इस मॉड्यूल को लगा के आपको इसको ठीक करना पड़ेगा। तो चलिए मैं इस मॉड्यूल को लगाऊंगा। तो इस मॉड्यूल को लगाने के लिए आपको सबसे पहले ये वाला जो वायर है इसका कोई काम नहीं, तो मैं इसको इस तरीके से कर दूंगा। और ये जो ब्लैक वाला वायर आप देख रहे होंगे, इस ब्लैक वाला वायर को लगाना पड़ेगा मेन कैपेसिटर के नेगेटिव के अंदर। तो ये हमारा मेन कैपेसिटर हो गया, इसका नेगेटिव इस साइड हो गया, देखिए ये हमारा इस साइड हो गया इसका नेगेटिव। तो इस साइड नेगेटिव मतलब ये हमारा नेगेटिव हो गया, तो इसको हम लगाएंगे यहाँ पर। और उसके बाद हमारा जो रेड वाला वायर है, इस रेड वाला वायर को लगाएंगे हम जो इस मॉसफेट लगा हुआ था, मॉसफेट का जो बीच वाला पॉइंट है, यानी कि जो सेंटर का लेग है, उस सेंटर का लेग के अंदर हम लगाएंगे। तो इस जगह पे हम इस रेड वायर को लगाएंगे। तो हमारा ये कंप्लीट हो चुका है प्रोसेस। तो चलिए आप एक बार इसको टेस्ट करके देख लेता हूँ कि ये चल रहा है कि नहीं, और उसके बाद ही हम इसको फाइनल टेस्ट करेंगे।
तो दोस्तों इसका फाइनल टेस्टिंग किया तो फिर भी ये ठीक नहीं हुआ। तो एक बार इसका जो फ्यूज है वो भी हम चेक कर लेंगे कि फ्यूज़ सही है कि नहीं। देखिए दोस्तों इसका अंदर शॉर्ट हो जाने की वजह से हमारा जो फ्यूज़ भी है वो फ्यूज़ भी ख़राब हो चुका है। तो अब हमें फ्यूज़ को भी शॉर्ट करना पड़ेगा। तो चलिए मैं फ्यूज़ को शॉर्ट कर देता हूँ ताकि इस साइड से हमारा जो वोल्टेज है वो जा पाए इस साइड। तो फ्यूज़ को शॉर्ट करने के लिए मैंने ये वायर लिया और इस वायर को अब हम फ्यूज़ के इस पार से उस पर लगाएंगे, यानी कि दोनों जो लेग्स है यहाँ पे देखिए ये हमारा फ्यूज़ है, तो ये हमारा एक लेग हो गया फ्यूज़ का और, और एक लेग हो गया हमारा ये वाला। तो अब इस वायर को हम अच्छे से इस साइड से उस साइड लगा देंगे। तो हमने फ्यूज को बाईपास कर दिया हूँ, यानी कि फ्यूज को शॉर्ट कर दिया हूँ। तो चलिए दोस्तों एक बार इसको टेस्ट करके देखता हूँ कि ये चलता है कि नहीं। तो इसको टेस्ट करने के लिए मैंने क्या किया कि इसका जो पावर वायर है यानी कि तार है उसका जो है प्लग नहीं था, तो हमने इसको टेस्ट करने के लिए अलग से प्लग लगाया हूँ। तो इसको फाइनल टेस्टिंग से पहले आपको एक बार सीरीज से चेक करना पड़ेगा ताकि ये अगर अंदर से ख़राब हो तो कुछ ब्लास्ट ना हो जाए, इसलिए आपको सबसे पहले तो सीरीज में चेक करना होगा। और क्योंकि इसके साथ अभी मैं कोई भी हीट सिंक नहीं लगाया हूँ, इसलिए सबसे पहले तो मैं सीरीज में ही चेक करूँगा, ज़्यादा देर तक नहीं चलाऊँगा, नहीं तो ये ब्लास्ट हो सकता है या ख़राब हो सकता है। चलिए देखिए, देखिए दोस्तों जैसे ही मैंने दिया और इसका जो रेड एलईडी है जो जलना लग गया है, यानी कि ये हमारा पावर सप्लाई जो है वो ठीक हो चुका है। तो अब हमें इसको फाइनल टेस्टिंग के लिए सबसे पहले सारे कनेक्शन करना पड़ेगा। उसके साथ ही साथ इसका जो मॉड्यूल है, मॉड्यूल का जो यहाँ पे जो ट्रांजिस्टर लगा हुआ है, स्टे लगा हुआ है, उसके साथ हमें हीट सिंक अटैच करना पड़ेगा, नहीं तो ये हमारा ज़्यादा दिन तक नहीं चलेगा। देखिए तो एक बार दोस्तों इसका आउटपुट वोल्टेज भी हम चेक कर लेंगे ताकि इसको लगाने के बाद हमारा जो वोल्टेज की कमी ना हो और ये सही सलामत हमारा जो है लाइटिंग जो है चले। तो यहाँ पे दो सप्लाई हमें मेजरमेंट करना पड़ेगा। एक तो फ़ैन के लिए हम यहाँ पे चेक करेंगे लगभग 12 वोल्ट के आसपास या 24 वोल्ट के आसपास, और उसके साथ ही साथ हम यहाँ पे भी चेक करेंगे कितने आ रहा है। उसके बाद अगर कम हमें मिले वोल्टेज तो यहाँ पे जो नॉब है इसको घुमा के हम वोल्टेज को बढ़ाएंगे। तो हम इसको लगा देता हूँ लाइन पर, और लगाने के बाद इसके अंदर हमें अभी जो है लाइन आ चुका है और हम डीसी वोल्टेज चेक करेंगे। देखिए यहाँ पे 13 वोल्ट मिल रहा है, यानी कि 12 वोल्ट हमारा सही, एक वोल्ट ज़्यादा आ रहा है, कोई बात नहीं, ये चल जाएगा। उसके साथ ही साथ अगर हम इस वोल्टेज को चेक करेंगे, चलिए चेक करते हैं, तो यहाँ पे देखिए 31 वोल्ट के आसपास आ रहा है, इक्कीस थर्टी वन पॉइंट फाइव सिक्स, और देखिए तो ये भी हमारा सही है वोल्टेज। अगर आपको लग रहा है कि ये वोल्टेज कम है, 36 वोल्ट नहीं है, तो आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे जो हमारा नॉब है इसको घुमा के थोड़ा सा जो है आप वोल्टेज को बढ़ा सकते हैं।
थोड़ा सा मैं घुमाया, अब चेक करते हैं। देखिए यही आ रहा है। तो कोई बात नहीं, हम एक बार चला के देख लेता हूँ, उसके बाद हम इसको डिलीवरी कर देंगे। तो सबसे पहले हम फ़ैन का कनेक्शन हम कर लेंगे। यहाँ पे मैंने किया कनेक्शन और यहाँ पे मैं किया कनेक्शन। इसको मैं यहाँ पे रखता हूँ फ़ैन के ऊपर। और अब मैं एक बार फाइनल टेस्टिंग करके देख लेता हूँ कि ये चलता है या नहीं। तो आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। तो मैं अभी जो है डायरेक्ट एसी लाइन पे दे रहा हूँ इसको। ये देखिए जलना स्टार्ट हो चुका है दोस्तों, यानी कि हमारा जो par light है बिल्कुल सही सलामत रिपेयर हो चुका है और अब मैं इसको डिलीवर कर सकता हूँ। तो इस तरीके से बहुत ही आसानी से दोस्तों कोई भी par light का पावर सप्लाई या par light को आप रिपेयर कर सकते हो। और ज़्यादातर यानी कि मैक्सिमम समय जो है इसी पावर सप्लाई के अंदर ही गड़बड़ी होती है। तो कई बार इसके अंदर जो कैपेसिटर है, कैपेसिटर भी शॉर्ट हो जाता है या इसका जो क्षमता है कम हो जाती है, जिसके बाद आपको जो ऑन ऑफ ऑन ऑफ का प्रॉब्लम आपको देखने को मिलता है। या अगर आप आउटपुट नहीं हो रहा है इस मॉड्यूल को लगाने के बाद भी, तो आपका ये जो डायोड है जो कि शॉर्ट की डायोड है, तो ये शॉर्ट की डायोड भी ख़राब होता है कई बार। तो अगर आपको ये डायोड ख़राब मिले शॉर्ट की, तो इस डायोड को भी आपको रिप्लेस करना पड़ेगा, क्योंकि कई बार भी ये भी देखा हूँ कि शॉर्ट की डायोड भी ख़राब हो जाता है। दोस्तों मुझे आशा है कि आपको ये video पसंद आया है। पसंद आया है तो लाइक जरूर कीजिएगा। अगर आपके मन में अभी भी कुछ भी सवाल या सुझाव है इस video को लेकर तो नीचे कमेंट करके हमें बता सकते हो, मैं आपको जल्दी रिप्लाई करूंगा। तो आज के इस video में इतना ही दोस्तों, हम फिर मिलेंगे नेक्स्ट video में। तब तक के लिए विश you all the best.